Before starting the video let me announce and give away जहां ट्रागो यहां पे आपको एक हाईलैंडर के जर्सी देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, ट्रागो एक एप्लीकेशन है जहां पर you can predict the result of matches. Description में दिए गए लिंक में जाके ट्रागो एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए और अपने नंबर डाल के वेरीफाई करने के बाद you will be logged into the system. याद रखिएगा, लॉग इन करते वक्त मेरा प्रोमो कोड खेल 65 जरूर यूज कीजिए, then only you will be eligible for the give away contest और आपको यहाँ पे सिक्सटी फाइव रुपीज का बोनस भी मिलेंगे। इस ऐप का इंटरफेस बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे देखिए मैंने प्रेडिक्ट किया है will VP Suhair score against Hyderabad FC के सवाल पर, और आप देख सकते हैं प्रेडिक्ट करना कितना आसान है। तो गाइस जल्दी से इस ऐप को इंस्टॉल कीजिए और हाँ, फिफ्थ ऑफ फरवरी में आपको गिव अवेज के रिजल्ट मिल जाएंगे। दोस्तों north east United FC कल हैदराबाद एफसी के खिलाफ खेलने वाले हैं और उस अहम मैच से पहले यहाँ पे एक ही क्वेश्चन हमारे सामने है, क्या Deshorn Brown अपकमिंग मैच में खेलेंगे? Will he be available to represent North East United FC in the upcoming match? दोस्तों फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी में एफसी गोवा के खिलाफ Deshorn Brown इंजर्ड हुए थे और गाइस अगर आप टेलीविजन में जो सीन्स दिखाई दिए थे उसको अगर आप गौर से देखेंगे तो हमें यह पता चलता है Deshorn Brown suffered from an hamstring injury. जी हाँ, ऑनगोइंग सीजन में Deshorn Brown कई बार इंजर्ड होते आए हैं और गाइस उस इंसिडेंट को अगर आप देखेंगे तो उस इंसिडेंट को होते हुए अभी फिलहाल मिनिमम टू वीक्स हो गए हैं। तो ऐसे में सभी फैंस के मन में एक ही सवाल है, when will Deshorn Brown be returning? Deshorn Brown कब खेलेंगे? दोस्तों उस सवाल के जवाब देने के लिए हमें यहाँ पे Deshorn Brown के इंजरी के बारे में डिटेल में जानना होगा। जी हाँ, किस लेवल का इंजरी यहाँ पे Deshorn Brown को हुआ है इसके बारे में हमें पूरा जानकारी चाहिए होगी। दोस्तों हाल ही में मैंने कुछ रिसर्च किया था जहां पर मुझे पता चला है हैमस्ट्रिंग इंजरी यहाँ पे तीन अलग-अलग लेवल के होते हैं। जैसे कि मान लीजिए ग्रेड वन, ग्रेड टू और ग्रेड थ्री। जो ग्रेड वन लेवल की इंजरी है उसको ठीक होने में मिनिमम थ्री वीक्स लग जाते हैं। जो ग्रेड टू लेवल की इंजरी है उसको ठीक होने में मिनिमम एट वीक लग सकते हैं। और अगर आप ग्रेड थ्री लेवल की इंजरी की बात करें तो ग्रेड थ्री लेवल की इंजरी को ठीक होने में it may take up to three months. अगर आप मान लीजिए कि Deshorn Brown को ग्रेड वन लेवल का इंजरी हुआ है, then also he will be needing at least three weeks to recover from it. That means उस लिहाज से अगर देखेंगे तो अपकमिंग मैच के लिए Deshorn Brown अवेलेबल नहीं होंगे। हालांकि गाइस जो भी इंफॉर्मेशन मैंने आपको इस वीडियो में बताया है it is based on website Marcy dot com, it has nothing to do with North East United FC या Deshorn Brown. तो गाइस Deshorn Brown के इंजरी के बारे में पुख्त जानकारी हमें north east United FC के मैनेजमेंट की कोई आदमी ही दे सकते हैं। और guys north east United FC के मैनेजमेंट कब मीडिया के साथ बात करेंगे? जी हाँ, प्रेस कॉन्फ्रेंस पर। और पिछले दो मैचों में से north east United FC का कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस यहाँ पे नहीं हुआ है। तो फैंस के मन में एक सवाल यहाँ पे जरूर रह जाते हैं क्योंकि guys we want Deshorn Brown to represent us, we want Deshorn Brown to score goals for us. और गाइस यहाँ पे एज ए फैन हम यही होप कर सकते हैं कि Deshorn Brown जल्द से जल्द फील्ड पर अपना वापसी करे।
बाकी let's wait for the press conference and get all the detail from it. दोस्तों इस वीडियो में मैंने Deshorn Brown के इंजरी के बारे में बात किया, but that doesn't mean Deshorn Brown will be returning after three months और थ्री वीक्स। आप ये मत समझिएगा कि Deshorn Brown थ्री वीक्स या थ्री मंथ्स के बाद फील्ड पर आएंगे। यहाँ पे मैंने Deshorn Brown के इंजरी के बारे में एक क्लियर पिक्चर आपको देने की कोशिश की। अगर Deshorn Brown यहाँ पे हैदराबाद एफसी के खिलाफ मैच में खेलेंगे then it's all good for Highlanders. लेकिन गाइस अगर Deshorn Brown खेल नहीं पाते हैं then as a fan we can only hope for his quick recovery. दोस्तों ये बात सही है, यहाँ पे प्लेयर के ऊपर कोई प्रेशर नहीं होना चाहिए, the player needs to be protected at all cost. और guys as a fan we need to support Deshorn Brown. हम हमारा जितना सपोर्ट दे सके हम Deshorn Brown को देने की कोशिश करेंगे। तो गाइस इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। हमने बात किया Deshorn Brown के इंजरी के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया then do like the video and don't forget to subscribe to the channel if you haven't subscribed it yet. मिलते हैं अगले नए वीडियो में। Until then stay safe, stay healthy, अलविदा।